Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं paper cutting and folding, यानी कि कागज काटना तथा मोड़ना। तो अगर मैं बात करूं इस पर्टिकुलर चैप्टर की, तो प्रीवियस सेशन में मैंने आप लोगों को बताया था कि हम लोग यहाँ पे यानी कि paper cutting and folding के जो आपका टॉपिक होने वाला है वहाँ पे जो भी आपके कॉन्सेप्ट्स यूज होने वाले हैं mirror image and water image के ही कॉन्सेप्ट्स यूज होंगे और उन्हीं मिरर इमेज और वाटर इमेज के कॉन्सेप्ट्स को यूज करके हम यहाँ पे पूछे गए प्रत्येक प्रश्न को आसानी से हल करने वाले हैं। तो हमें कैसे यूज करना है मिरर इमेज और वाटर इमेज के कॉन्सेप्ट्स को paper cutting and folding के चैप्टर में, इसको हम लोग यहाँ पे जानेंगे। और इससे पहले हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि आपसे प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाते हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर में। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर आपका काफी खास हो जाता है। तो यानी कि एग्जाम में आपको इस पर्टिकुलर चैप्टर से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों की भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे और ना केवल हम लोग यहाँ पे paper cutting and folding की बात करेंगे, इसके साथ साथ हम लोग यहाँ पे एम्बेडेड फिगर, इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो फिगर कंप्लीशन, और अगर हम बात करें फिगर सीरीज की यानी कि आकृति श्रृंखला की अगर हम बात करें तो आकृति श्रृंखला पर बेस्ड आपको क्वेश्चन भी यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं आज के सेशन में। तो सबसे पहले हम बात करें यहाँ पे paper cutting and folding की, यानी कि यहाँ पे आपको क्या दिया गया होगा, एक पर्टिकुलर पेपर को, चलिए अगर हम बात करें एक पेपर को 3 से 4 आपके यहाँ पे फोल्ड दिखाए जाएंगे, किस तरीके से इसको फोल्ड किया गया है और फोल्ड करने के बाद में उसको किस प्रकार से कट किया गया इसके बारे में बात की जाएगी। जैसे अगर हम बात करें तो मान लेते हैं ये पहले आपका एक पेपर था जिसको हमने क्या किया, इस हाफ पोर्शन से हमने क्या कर दिया, फोल्ड कर दिया। अब फोल्ड करने के बाद ये जो पेपर होगा ये हिस्सा तो आपको पूरा पूरा दिखाई देगा, बाकी का जो रिमेनिंग पार्ट होगा वो आपको इस तरीके से डॉटेड फॉर्म में आपको दिखाई देगा। फिर इसके बाद जो बचा वाला हिस्सा है इसको भी हम क्या करेंगे, फोल्ड कर देते हैं, मान लेते हैं इस प्रकार से। तो जो आपका रिमेनिंग पार्ट रहेगा, यानी कि अगर हम बात करें इस वाले हिस्से की, तो ये वाला हिस्सा तो आपका कंप्लीट रहेगा, बाकी का आपका इस प्रकार से डॉटेड फॉर्म में दिखाई देगा आपको। और यहाँ पे हम अगर मान लेते हैं कि हम एक कट लगाते हैं, मान लेते हैं इस तरीके से हमने एक सर्कल यहाँ पे काटा और इस तरीके से हमने एक ट्रायंगुलर शेप काटा और यहाँ पे हमने स्क्वायर का शेप काटा। तो अब इसको ओपन करने के बाद यह पेपर किस तरीके से दिखाई देगा इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन से समझने का प्रयास करेंगे। तो स्क्वायर के फॉर्म में जो भी आपके पेपर की folding होती है यहाँ पे तो आप आसानी से बना लेते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जब ट्रायंगुलर फॉर्म में इसको मोड़ा जाता है तब काटा जाता है तो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसका कॉन्सेप्ट क्या है इसको भी हम लोग यहाँ पे समझते हैं। मान लेते हैं हमने एक पेपर को इस प्रकार से फोल्ड किया और जो रिमेनिंग पार्ट था उसको हम लोगों ने क्या किया, बीच से दोबारा से फोल्ड किया, यानी कि अभी आपके पास कागज का केवल और केवल इतना बड़ा हिस्सा है। अब यहाँ पे जब हम कट लगाते हैं, मान लेते हैं हमने यहाँ पे दो सर्कल इस प्रकार से काटे अब इसको जब हम ओपन करेंगे तो ये वाला जो ट्रायंगल है ना आपके, ये वाला जो आपका ट्रायंगल है, ये आपके इस वाले ट्रायंगल को कवर करेगा, इस वाले ट्रायंगल को कवर करेगा। यानी कि यहाँ पे जो आपको बेस पे दो सर्कल दिखाई दे रहे हैं वो इस वाले ट्रायंगल के बेस पे आपको दो सर्कल दिखाई देंगे और फिर आप जब इसको ओपन करेंगे तो ये इस हाफ पोर्शन को क्या करेगा, कवर करेगा। तो इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे, जिसको हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन से समझने का प्रयास करते हैं। चलिए, तो अगर हम बात करें क्वेश्चन की तो डायरेक्ट आपके पास यहाँ पे क्वेश्चन अवेलेबल है जो कि SSC सीजीएल 2020 में पूछा गया प्रश्न है। तो अगर हम इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात करें और अप्रोच की बात करें तो सब कुछ यहाँ से हम लोग सीखने का प्रयास करेंगे और आगे के क्वेश्चंस में कैसे हम एलिमिनेशन मेथड का यूज करके आसानी से आंसर निकाल सकते हैं, इसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो जैसे अगर हम बात करें यहाँ पे फाइनल फोल्ड की, तो जो हमारा अप्रोच होने वाला है वो क्या होने वाला है कि हम लोग फाइनल फोल्ड पे क्या लगाएंगे, मिरर लगाएंगे। फाइनल फोल्ड यहाँ पे आपको कहाँ देखने को मिल रहा है, तो फाइनल फोल्ड आपको इस प्रकार से देखने को मिल रहा है, यानी कि ये वाला हिस्सा आपका क्या है, फाइनल फोल्ड है। अब फाइनल फोल्ड पे अगर हम मिरर लगाते हैं तो ध्यान दीजिए मिरर हम कहाँ लगा रहे हैं, तो मिरर हम लगा रहे हैं आकृति के दाईं ओर, आकृति के दाहिनी या फिर जब हम बाईं ओर मिरर लगाएंगे तो जो आकृति हमें बन करके मिलेगी, तो पहले तो ये देखना कि कितने भाग को कवर करेगा, तो ये आपका इस भाग को क्या करेगा, कवर करेगा, यानी कि इस हिस्से का मिरर इमेज हमें यहाँ पे बनता हुआ दिखाई देगा। जब हम क्या करते हैं, दर्पण को दाहिनी ओर या फिर बाईं ओर लगाते हैं तो जो आकृति हमें बन के मिलती है वह कैसी मिलती है, तो वह हमें दर्पण प्रतिबिंब मिलती है। अगर हम बात करें मिरर जब हम ऊपर या फिर नीचे की ओर लगाते हैं तो जो आकृति हमें मिलती है वह कैसी मिलती है, तो वह हमें जल प्रतिबिंब में बनने वाली आकृति मिलती है। तो फर्स्ट अगर हम यहाँ पे लास्ट फोल्ड पे जो मिरर लगाएंगे तो जो पहली आकृति हमें मिलती हुई दिखाई देगी वह कौन सी होगी, तो वह हमारी एक मिरर इमेज यानी कि दर्पण प्रतिबिंब से बनने वाली आकृति हमें दिखाई देगी, जो कि इस पार्ट को क्या करेगी, फिल करेगी। और अगर हम बात करें, अगर आप तक आ, आपने अभी तक मिरर इमेज और वाटर इमेज का सेशन नहीं देखा है तो पहले आप वाटर इमेज और मिरर इमेज का सेशन देख लीजिए, तो आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से यहाँ पे बातें समझ में आएंगी। ठीक है, अब दूसरा जो हमारा मिरर लगेगा इस पार्ट को कवर करने के बाद दूसरा मिरर हमारा ऊपर लगाया जाएगा, और जब मिरर आप ऊपर लगाएंगे तो इससे जो बनने वाली आकृति होगी वह कैसी होगी, तो वह होगी आपकी वाटर इमेज यानी कि जल प्रतिबिंब। तो अब ध्यान देने वाली बात यह है कि हम लोगों ने अल्फाबेट के ऊपर भी डिस्कशन किया हुआ था, यानी कि इंग्लिश अल्फाबेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये जो आपको उल्टा जेड दिखाई दे रहा है, हमें पता है कि जब जेड का अगर हम बात करें इंग्लिश अल्फाबेट में तीन ऐसे लेटर्स होते हैं जिनका वाटर इमेज और मिरर इमेज सेम बनता है। अगर हम इन लेटर्स की बात करें तो एक तो हो जाएगा आपका जेड, दूसरा हो जाएगा आपका एन और तीसरा हो जाएगा आपका एस। इसके बारे में भी हम लोगों ने चर्चा करी हुई है वाटर इमेज और मिरर इमेज के क्लास में। ठीक है, तो अगर हम बात करें इन लेटर्स की तो इनका वाटर इमेज वाटर इमेज और मिरर इमेज दोनों क्या बनता है, सेम बनता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि आपको प्रॉपर जेड बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। It means अगर मैं बात करूं चलिए अगर मैं बात करूं इस हिस्से में तो इस हिस्से में आपको एक सीधा जेड बनता हुआ दिखाई देगा और साथ ही साथ अगर हम बात करें इसके ऊपर वाले इस हिस्से में भी एक आपको सीधा जेड बनता हुआ दिखाई देगा। तो इसके बेसिस पे भी हम क्या कर सकते हैं, ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हैं। एलिमिनेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको ऐसा होता हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे भी आपको ऐसा होता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ पे आपको ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, ना तो आपको यहाँ पे ऐसा होता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि अपने पास बच गए दो विकल्प। अब इन दो विकल्पों में से भी हम कैसे चुनेंगे कि कौन सा वाला सही है, तो ध्यान दीजिए अब हम बात करेंगे किसकी, सीक्वेंस की। तो हमें पता था जब मिरर हमने लगाया था दाहिनी ओर तो यहाँ पे आकृति हमें कैसी बनती हुई दिखाई देगी, आकृति हमें बनती हुई दिखाई देगी दर्पण प्रतिबिंब। और दर्पण प्रतिबिंब की बात करें तो जो लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट होता है वो क्या हो जाता है, आपका राइट मोस्ट एलिमेंट हो जाता है। यानी कि जो आपका लेफ्ट में है वो आपको राइट में नजर आने लगेगा और जो राइट में है वो आपको लेफ्ट में नजर आने लगेगा। या आप कह सकते हैं कि मिरर के पास वाला जो इमेज है, यानी कि जब आपने मिरर यहाँ पे लगाया तो मिरर के पास में ये वाई दिखाई दे रहा था, तो मिरर के पास में ही आपको वाई बनता हुआ दिखाई देगा। जबकि हम बात करें यहाँ पे ऑप्शन नंबर, अपने पास दो विकल्प बच गए, जेड, अगर हम यहाँ पे जेड की बात करें तो जेड आपका राइट एलिमेंट हो गया, यहाँ पे भी जेड आपका राइट एलिमेंट हो गया, ठीक है। यहाँ पे अगर हम सीक्वेंस की बात करें तो जेड का सीक्वेंस सेम रहेगा, जबकि यहाँ पे आपको सीक्वेंस अलग देखने को मिल रहा है। तो देखिए जब हम मिरर की बात करेंगे तो जो लेफ्ट वाला था वो राइट में हो गया, यहाँ पे भी आपको ऐसा होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन जब हम वाटर की बात करते हैं तो लेफ्ट और राइट में कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलता, यानी कि जेड अगर यहाँ पे पहले था तो जेड आपका पहले ही रहेगा, जबकि जेड आपको यहाँ पे बाद में देखने को मिल रहा है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो यहाँ पे ओवरऑल देखो कॉन्सेप्ट क्या करना है यहाँ पे, इसके बाद हम लोग फटाफट से ऑप्शंस को कैसे एलिमिनेट करना है इसके बारे में चर्चा करेंगे। अप्रोच क्या है कि आप फाइनल फोल्ड पे एक मिरर लगाएंगे, आपको पूरा आकृति बनाने की जरूरत नहीं। हम लोगों ने वेरियस टाइप के अगर बात करें फिगर्स पे तो मिरर इमेज और वाटर इमेज निकालना सीखा, साथ ही साथ अल्फाबेट्स के ऊपर भी हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, और अगर हम बात करें यानी कि नंबर्स के ऊपर भी हम लोगों ने, डिजिट्स के ऊपर भी हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे हम लोग बात करें यदि अगले क्वेश्चन की, तो फिर से वही अप्रोच हम लोग करेंगे कि फाइनल फोल्ड, फाइनल फोल्ड हमारा ये था, तो इस बार फाइनल फोल्ड पे अगर हम यहाँ पे मिरर लगाते हैं तो आकृति कैसी बनेगी, ये इसको कंप्लीट करेगा। ये आकृति इस प्रकार से आपको बनती हुई दिखाई देगी, यह आकृति इस प्रकार से दिखाई देगी और यह आकृति इस प्रकार से दिखाई देगी। अब मिरर जब आप लगाएंगे दाहिनी ओर तो इधर इसका क्या बनेगा, इधर इसका बनेगा दर्पण प्रतिबिंब, जो कि इस प्रकार से होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पूरा बनाने की आवश्यकता नहीं, आप क्या करेंगे सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन से एलिमिनेट करेंगे। तो एलिमिनेट कैसे करेंगे इसके बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं।
तो जब हमने क्या किया, जब हमने कहा इसका सबसे पहले हम यहाँ पे मिरर लगाएंगे तो हमें पता है कि यहाँ पे इस प्रकार से हमें रेक्टेंगल्स बनते हुए दिखाई देंगे। तो ये वाला ऑप्शन आपका हो जाएगा एलिमिनेट, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट। अब बच गए अपने पास में दो विकल्प। दो विकल्पों की अगर हम बात करें तो हम इस वाले हिस्से से यहाँ पे ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं, यानी कि अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर डी भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको इस प्रकार से आकृति बनती हुई दिखाई दे रही है जो कि इस प्रकार से बननी चाहिए थी और आपको ऑप्शन नंबर ए में ऐसी आकृति बनती हुई दिखाई दे रही है। क्लियर? यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको पूरा बनाने की आवश्यकता नहीं, आप आसानी से एलिमिनेट कर पाएंगे। चलिए यहाँ पे हम लोग केवल और केवल एलिमिनेशन मेथड का ही यूज करके क्वेश्चन का आंसर निकालने वाले हैं। ठीक है, फटाफट से बताना है कि कौन कौन से ऑप्शन आपके एलिमिनेट हो रहे हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें एरो की, तो एरो यहाँ पे अगर लास्ट फोल्ड आपका ये है तो बनेगा क्या, इसका बनेगा आपका दर्पण प्रतिबिंब, जो कि इस प्रकार से बनेगा। ठीक है, तो करना क्या था आपको, केवल और केवल एरो के बेसिस पे अगर हम यहाँ पे ऑप्शंस को एलिमिनेट करना शुरू करते हैं तो देखिए सबसे पहले तो ये वाला ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, इसके वजह से। फिर अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर ए की, तो ऑप्शन नंबर ए भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा इन लाइन और इसके कारण से, यानी कि ये लाइन आपकी पहले आ गई है और ये एरो बाद में आया है। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी भी आपको एलिमिनेट होता हुआ दिखाई देगा इसके कारण से, यानी कि यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर बनेगा वो बनेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, जिसको आप इस प्रकार से देख सकते हैं। यानी कि यही आकृति आपको ऊपर में देखेंगे तो इसका आपको क्या दिखाई देगा, वाटर इमेज दिखाई देगा, यानी कि जो आपका एरो ऊपर था वो अभी इस हिस्से में आपको नीचे दिखाई देगा। और अगर हम बात करें राइट में देखेंगे तो इसका आपको मिरर इमेज यानी कि दर्पण प्रतिबिंब आपको दिखाई देगा, जो कि आप ऑप्शन से क्या कर सकते थे, एलिमिनेट कर सकते थे। यहाँ पे केवल और केवल आवश्यकता है तो आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने की, बाकी आप आसानी से बना पाएंगे, कोई भी यहाँ पे आपको कठिनाई नहीं होने वाली है। चलिए बात करें अगर हम इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की, तो सबसे पहले ध्यान दीजिए फाइनल फोल्ड आपका यह है, यानी कि जब आप इस हिस्से को ओपन करोगे तो इस हिस्से को क्या करेगा, ये कवर करेगा। अगर ये इस पार्ट को कवर करेगा, यानी कि आपने मिरर कहाँ लगाया, आपने मिरर लगाया, मिरर लगाया आपने लेफ्ट में, मिरर आपने लगाया लेफ्ट में, यानी कि ट्रायंगल आपका एज इट इज दिखाई देगा, मिरर के पास में था तो मिरर के पास में दिखाई देगा, ये वाली आकृति आपको इस प्रकार से दिखाई देगी। लेकिन अगली बार अगर हम बात करें तो अगली बार ध्यान दीजिए, मिरर एक तो आपका लगेगा कहाँ पे, नीचे में, और एक मिरर लगेगा आपका ऊपर में। तो मिरर अगर ऊपर में लगाते हैं तो भी आपको कैसा आकृति दिखाई देगा, तो आपको जल प्रतिबिंब बनता हुआ दिखाई देगा। अगर मिरर आप नीचे लगाते हैं तो भी आपको जल प्रतिबिंब बनता हुआ दिखाई देगा। तो अगर हम बात करें ट्रायंगल की, तो ट्रायंगल आपका वाटर इमेज में उल्टा बनता हुआ यहाँ पे दिखाई देगा, यानी कि ट्रायंगल आपका इस प्रकार से दिखाई देगा। तो अगर हम बात करें, इतनी बातें अगर आपको क्लियर थी तो देखिए इतनी बातें अगर आपको क्लियर थी तो इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते थे। कैसे? सबसे पहले तो ट्रायंगल आपका यहाँ पे भी उल्टा बनेगा और ऊपर भी उल्टा बनेगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका एलिमिनेट हो जाएगा। और अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। इतनी बात अगर आपको यहाँ पे समझ में आ गई तो दो ऑप्शन तो आपके ऐसे क्या हो गए, एलिमिनेट हो गए। इसके अलावा अगर हम बात करें इस वाले हिस्से की, तो ये हिस्सा ओपन होगा तो इधर इस प्रकार से बनाएगा, यहाँ पे भी इस प्रकार से बनाएगा और यहाँ पे भी इस प्रकार से बनाएगा, इन द सेम वे यहाँ भी बनाएगा और यहाँ पे भी बनाएगा। जबकि ऑप्शन नंबर ए में आपको ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, जिसको आप आसानी से बाकी के ऑप्शंस को एलिमिनेट करके आंसर निकाल सकते थे। ठीक है, बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे भी हम लोग पहले डायरेक्ट एलिमिनेट करेंगे, फिर मैं ड्रॉ करूंगा। तो अगर हम डायरेक्ट एलिमिनेशन की बात करें तो ये जो आपको रेक्टेंगल दिखाई दे रहा है, रेक्टेंगल के नीचे में यहाँ पे आपको दूसरा रेक्टेंगल दिखाई दे रहा है, यानी कि उसके बिल्कुल भीतरी पार्ट को छू रहा है, जबकि जो आपका लास्ट वाला रेक्टेंगल है वो कहीं से भी इन दोनों रेक्टेंगल के आसपास नहीं, यानी कि इससे कंप्लीटली क्या है वो बाहर की ओर है। तो इसके बेसिस पे अगर हम बात करें तो आपका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, यानी कि अगर हम बात करें इस फर्स्ट हाफ की, तो एटलीस्ट आपको विकल्पों में ये फर्स्ट हाफ तो एज इट इज दिखाई देना चाहिए, जो कि आप यहाँ पे किसी भी दी गई आकृति के फर्स्ट हाफ को देख करके क्या कर सकते हैं, एलिमिनेट कर सकते हैं। यानी कि ये वन फोर्थ जो हिस्सा है आपका, अगर इसकी हम बात करें, इसको मैं फर्स्ट हाफ क्यों बोलूँ, क्योंकि ये मोड़ेंगे तो ये आपका इस वाले हाफ पोर्शन को क्या करेगा, इस वाले पोर्शन को कंप्लीट करेगा। ठीक है, चलिए, तो अगर हम बात करें तो ये आकृति आपको एज इट इज दिखाई देनी चाहिए, यानी कि इस वन फोर्थ पार्ट में यह आकृति आपको एज इट इज, इसमें कोई भी परिवर्तन होता हुआ आपको नहीं दिखना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। यहाँ पे बात करें ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। बचते हैं आपके पास दो विकल्प। अब इन दो विकल्पों की अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन नंबर डी भी यहाँ पे आप एलिमिनेट कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर में क्या बनना चाहिए इसका, ऊपर में बनना चाहिए इसका वाटर इमेज, और वाटर इमेज में जो आपका टॉप मोस्ट एलिमेंट है वो क्या बन जाता है, बॉटम मोस्ट एलिमेंट बन जाता है। जबकि लेफ्ट वाला लेफ्ट में ही रहता है, राइट वाला राइट में ही रहता है। इस बेसिस पे आप ऑप्शन नंबर डी को भी क्या कर सकते हैं, एलिमिनेट कर सकते हैं, यानी कि ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। फाइनल फोल्ड, यहाँ पे अगर हम बात करें नंबर ऑफ सर्कल्स कितने हो जाएंगे तो चार है। अगर यहाँ वन फोर्थ पोर्शन में चार है तो यानी कि कंप्लीट में आपको सोलह सर्कल दिखाई देंगे। ट्रायंगल की बात करें तो नीचे आपका ट्रायंगल उल्टा बनता हुआ दिखाई देगा, जबकि यहाँ पे आपको ट्रायंगल एज इट इज बनता हुआ दिखाई देगा। मिरर के पास में ट्रायंगल है यहाँ पे अगर, तो मिरर के पास में ही आपको ट्रायंगल नजर आएगा, जबकि स्क्वायर कहाँ है, मिरर से दूर है तो मिरर के दूर नजर आएगा।
तो इसके बेसिस पे आपका ऑप्शन नंबर सी एलिमिनेट हो गया, ऑप्शन नंबर डी एलिमिनेट हो गया। ट्रायंगल की बात करें तो मैंने कहा ट्रायंगल नीचे में क्या बनेगा, उल्टा बनेगा। ऑप्शन नंबर ए भी क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आंख बंद करके आसानी से आप इसको आंसर मार्क करके आ सकते हैं, ठीक है। हालांकि यहाँ पे आपको पहचानने के लिए आंखें बहुत खुली रखनी है, बहुत ही ध्यानपूर्वक आपको यहाँ पे क्या करना है, दिए गए फिगर का आकलन करना है, देखना है और उसके बाद ही आपको क्या करना है, ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है। तो आपको केवल और केवल यहाँ पे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की जरूरत है। अगर आपने ठीक ठाक नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर ली, और ऑलरेडी अगर हम बात करें मिरर इमेज और वाटर इमेज में हम लोगों ने अच्छे खासे नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी हुई है। और अगर हम बात करें अगले आपके टॉपिक की, तो अगले टॉपिक में भी हम लोग इसी कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे। अभी फिलहाल हम लोग बात करते हैं paper cutting के ऊपर, ठीक है। इसके बाद हम लोग पेपर folding की भी चर्चा करेंगे। अब देखो ट्रायंगल वाला क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिल गया। अब सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये होता है कि जब हम इसको इस प्रकार से यहाँ से इस हिस्से को जब हमने मोड़ा है तो ये कितने भाग को कवर करेगा, क्या यहाँ पे ये ट्रायंगल जब ओपन होगा तो ट्रायंगल इसमें आपको बनता हुआ दिखाई देगा या फिर नहीं दिखाई देगा। तो इसकी अगर हम बात करें तो देखिए ये वाला जो हिस्सा है ना वो इतने हिस्से को क्या करेगा, कवर करेगा। और अगर हम बात करें इस हिस्से की तो इस हिस्से में आपको कोई भी ना तो कटिंग दिखाई दे रही, ना तो कोई आपको आकृति बनती हुई दिखाई दे रही। यानी कि अगर हम बात करें इस हिस्से की तो ना तो इसमें आपको कोई कटिंग ना तो आपको कोई आकृति दिखाई दे रही। और जब हम बात करें इस हिस्से को जब हम ओपन करेंगे तो ये आपके इतने भाग को कवर करेगा, यानी कि इस हम कंप्लीट पोर्शन की बात करें तो यहाँ पे हमें कोई भी आकृति या कोई भी कटिंग हमें दिखाई नहीं दे रही है। बाकी अगर हम बात करें इस रिमेनिंग पार्ट की तो जब इसको हम ओपन करेंगे तो ये इस वाले भाग को कवर करेगा और यहाँ पे हमें एक ट्रायंगल दिखाई दे रहा था और ट्रायंगल की अगर हम बात करें इसका हम मिरर इमेज लेंगे तो हमको एज इट इज यहाँ पे बनता हुआ दिखाई देगा, इसमें कोई भी परिवर्तन हमें नहीं दिखाई देगा। यानी कि अगर हम बात करें ओवरऑल जो हमारा यहाँ पे पेपर को ओपन करने के बाद दो ट्रायंगल हमें दिखाई देंगे। और यहाँ पे अगर हम बात करें ऑप्शंस की तो ऑप्शन में यहाँ पे आपको पाँच दिया गया है एलिमिनेट, चार दिया गया एलिमिनेट, तीन दिया गया एलिमिनेट, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो अगर इसको हमने समझ लिया कि यहाँ पे कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हमें दिखाई देंगे पेपर को ओपन करने के बाद, या फिर किस पोर्शन को हम ओपन करेंगे तो कितना पोर्शन वो कवर अप करेगा, अगर ये बात हमें समझ में आ गई तो हम आसानी से ऑप्शंस को एलिमिनेट करके क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते थे। इसी प्रकार हम लोग बात करेंगे यहाँ पे अगले क्वेश्चन की, जो कि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है, लेकिन आसानी से हम इसको हल कर सकते हैं अगर हमने क्या किया, बिल्कुल जो भी यहाँ पे कॉन्सेप्ट हमने सीखा है उसको अगर हम फॉलो करते हुए क्वेश्चन को हल करेंगे तो आसानी से बना लेंगे। यानी कि हमने कहा फाइनल फोल्ड पे क्या लगाएंगे, मिरर लगाएंगे। तो फाइनल फोल्ड ये था, तो यहाँ पे अगर हम मिरर लगाते हैं तो यानी कि मिरर आपने लगाया कहाँ, ऊपर की ओर, तो बनेगा क्या, इसका वाटर इमेज बनेगा, यानी कि जो ऊपर वाला आपका सर्कल था वो आपका बॉटम हो जाएगा और जो बॉटम वाला था वो कहाँ चला जाएगा, टॉप पे चला जाएगा, जबकि जो लेफ्ट में है वो लेफ्ट में ही रहेगा, जो राइट में है वो राइट में ही रहेगा। अब इसके अलावा अगर हम बात करें तो जब हम इस हिस्से को ओपन करेंगे, जब हम इस हिस्से को ओपन करेंगे तो ये इतने पोर्शन को क्या करेगा, कवर अप करेगा।
यानी कि एक सर्कल यहाँ बनेगा, एक सर्कल यहाँ बनेगा, एक सर्कल यहाँ बनेगा और एक सर्कल आपका यहाँ बनेगा। अब ध्यान दीजिए कि जब हम इस वाले हिस्से को यहाँ से ओपन करेंगे तो ये कितने भाग को कवर करेगा, यहाँ पे कितने आपके सर्कल बनते हुए दिखाई देंगे, ये सबसे बड़ा यहाँ पे चैलेंज है। तो अगर हम बात करें, ध्यान दीजिए अब इसको हम ओपन करेंगे तो ये इतने हिस्से को कवर करेगा, यानी कि इस वाले हिस्से को ओपन करोगे तो केवल और केवल इस हिस्से में एक ही सर्कल आपको बनता हुआ दिखाई देगा इस प्रकार से। इन द सेम वे यहाँ पे एक सर्कल बनता हुआ दिखाई देगा इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ पे अतिरिक्त सर्कल बनते हुए आपको दिखाई नहीं देंगे और यही आपके लिए सबसे कॉम्प्लिकेशन का यहाँ पे पार्ट बनता हुआ दिखाई देगा। यानी कि जिस प्रकार से आप यहाँ देख सकते हैं, अगर हम इसको यहाँ पे बनाएं तो एक सर्कल तो आपका यहाँ बनेगा और एक सर्कल आपका यहाँ बनेगा। अब जब आप इसको ओपन करने जाओगे तो एक हिस्सा क्या हो जाएगा आपका बाहर हो जाएगा, यानी कि दूसरा वाला सर्कल यहाँ पे, यानी कि ये वाला सर्कल आपको यहाँ पे बनता हुआ दिखाई नहीं देगा, जबकि इसके पास में एक सर्कल आपको बनता हुआ दिखाई देगा। इसी प्रकार यहाँ पे आपको सर्कल बनता हुआ दिखाई देगा, दो सर्कल यहाँ पे दिखाई देंगे और दो सर्कल यहाँ दिखाई देंगे। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ सर्कल्स की तो चार चार आठ दो दस सर्कल आपको इस प्रकार से दिखाई देंगे, जबकि यहाँ पे सर्कल्स की संख्या दस से अधिक है। ये भी आपका क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। ये ऑप्शन भी आपका क्या हो गया, एलिमिनेट। ये ऑप्शन आपका आंसर बनेगा और ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, जो कि आपका काफी इजी सा क्वेश्चन है, बस इसको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बनाने की कोशिश की गई है। आप आसानी से इसको बना सकते हैं। कैसे? मिरर यहाँ लगाओगे, इतने पोर्शन को ये कवर करेगा, मिरर आपने लगाया है ऊपर तो बनेगा क्या, वाटर इमेज, यानी कि ये आपको आकृति सेम बनती हुई दिखाई नहीं देगी। आकृति आपको ये इस प्रकार से दिखाई देगी। ठीक है, तो अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा, यानी कि इसकी इसकी अगर हम बात करें तो ये केवल और केवल इस प्रकार के आपको चार ही स्क्वायर बनते हुए दिखाई देंगे पूरे के पूरे आकृति में, जबकि यहाँ पे चार से अधिक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो थोड़ा सा आप यहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर अगर फिगर की बात करें उसको अगर आप पिक कर लेते हैं तो उसके बेसिस पे आपका पूरा का पूरा यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर आसानी से निकलने वाला है। चलिए अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे पेपर folding पर आधारित प्रश्नों की। पेपर folding से रिलेटेड क्वेश्चंस को भी हम लोग वाटर इमेज और मिरर इमेज के कॉन्सेप्ट से ही सॉल्व करने वाले हैं। यहाँ पे कुछ भी हम लोग अलग नहीं करने वाले हैं। देखिए कैसे, आपको करना क्या है, मिरर लगाना है। मिरर लगाएंगे, इसको जब हम फोल्ड करेंगे तो ये जो शीट होती है ये आपकी ट्रांसपेरेंट शीट होती है। जैसे आपने बटर पेपर देखा है उस प्रकार की ये शीट है। इसको जब हम मोड़ेंगे तो हमें मोड़ने के बाद भी जो दूसरे हाफ में आपको आकृति बनती हुई दिखाई दे रही, मोड़ने के बाद भी वो आकृति आपको दिखाई देगी। तो सिंपली अगर इसको हम मोड़ेंगे तो हमें ऑब्वियस सी बात है, हमने देखा था कि हम क्या करते हैं, जब किसी भी आकृति को हम लोग 180 डिग्री रोटेट करते हैं तो जो हमें पीछे में आकृति बनती हुई दिखाई देती है वह कौन सी आकृति होती है, तो वो होती है मिरर इमेज, जिसके ऊपर हम लोगों ने चर्चा किया हुआ है। ठीक है, जब हम क्या करते हैं 180 डिग्री रोटेट करते हैं, यानी कि लेफ्ट टू राइट रोटेट करते हैं, तो तो यहाँ पे अगर हम बात करें जब इसको हम मोड़ेंगे तो ये वाला जो सर्कल वाला हिस्सा है वो बिल्कुल इस सर्कल वाले हिस्से के ऊपर में आपको बनता हुआ दिखाई देगा। जबकि जब हम बात करें इस वाले हिस्से की तो ये हमें किस प्रकार से दिखाई देगा, तो यानी कि ये मिरर के पास से शुरू होकर के ये इस प्रकार से आपको जाता हुआ दिखाई देगा और ऊपर की ओर मुड़ता हुआ आपको दिखाई देगा। यानी कि अगर इस हाफ पोर्शन को मैं ढक लूं तो आपको जो यहाँ पे आकृति दिखाई दे रही है यही क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो इन प्रश्नों को भी हम क्या करेंगे, बिना बनाए कैसे हम लोग यहाँ पे आसानी से एलिमिनेट करेंगे इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, साथ ही साथ हम बना करके कैसे क्वेश्चंस को हल करेंगे इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। चलिए, तो अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की, तो यहाँ पे देखो जब इसको हम फोल्ड करेंगे तो सबसे पहली चीज तो ये ट्रायंगल तो क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। ट्रायंगल क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा, यानी कि इतना पोर्शन। अब ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो हमने देखा कि मिरर इमेज में अगर इस प्रकार का कोई भी त्रिभुज बनता हुआ दिखाई दे रहा है तो इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं हो रहा है। यानी कि ऐसी कोई भी आकृति जिनका लेफ्ट और राइट हिस्सा क्या है, सेम है, यानी कि इसको अगर हम बीच से डिवाइड करें, लेफ्ट और राइट पोर्शन इसका सेम है, तो इसका mirror image as it is आपको बनता हुआ दिखाई देता है। चाहे हमने लेटर की बात करी, लेटर अगर हम ए है, ए को हम दो भागों में बांट दें तो आपको देख, देखने को मिलेगा कि दोनों तरफ आपको सेम आकृतियां दिखाई दे रही। इसी प्रकार अगर हम बात करें यू की, इसी प्रकार अगर हम बात करें एम की, इसी प्रकार अगर हम बात करें ओ की, तो आप देख सकते हैं कि ये जो लेटर्स हैं इनका लेफ्ट पोर्शन और राइट पोर्शन क्या है, बिल्कुल सिमिलर है, इसलिए यहाँ पे आपको सेम आकृति बनती हुई दिखाई दे रही है। तो उसी प्रकार अगर हम बात करें इस वाले हिस्से की तो ये ट्रायंगल आपको एज इट इज बनता हुआ दिखाई देगा, साथ ही साथ ये आकृति भी आपको एज इट इज बनती हुई दिखाई देगी। तो आपको क्या आइडेंटिफाई करना है, कोई भी ऐसी आकृति जिसका लेफ्ट पोर्शन और राइट पोर्शन सेम है, अगर हम उसको क्या करते हैं, लेफ्ट या राइट से जब फोल्ड करते हैं, यानी कि उसका आपको मिरर इमेज जब बनता हुआ दिखाई देगा तो उसमें कोई भी परिवर्तन होने वाला नहीं है। और अगर हम बात करें जब कोई भी पेपर क्या होगा, इस प्रकार से हम फोल्ड करेंगे डाउन टू टॉप, या अगर हम बात करें बॉटम टू टॉप या फिर टॉप टू बॉटम, तो वहाँ पे हमें क्या ध्यान देना है कि अगर हम बात करें कोई भी ऐसी आकृति जिसका ऊपर और नीचे का पोर्शन क्या है, सेम है, तो वहाँ पे आपको आकृति में कोई भी चेंज होता हुआ दिखाई नहीं देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ बिल्कुल सिमिलर था, यानी कि कोई भी एक हाफ पोर्शन आप पिक कर लीजिए, अगर यहाँ पे लेफ्ट वर्ड्स की बात कर रहे हैं तो एज इट इज आपको आकृति बनती हुई दिखाई देगी, यानी कि इसमें कोई भी आपको परिवर्तन नहीं दिखाई देगा। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग अगले पूछे गए प्रश्न की। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो देखिए, इसका अगर हम बात करें फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ की, तो फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ आपको लगभग लगभग यहाँ पे कैसा दिखाई दे रहा है, सिमिलर दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर हम बात करें जब इसको हम क्या करेंगे, अगर दो भागों में बांटेंगे, कोई भी हिस्सा है अगर इसको हम दो भागों में बांटेंगे तो आपको यहाँ पे क्या दिखाई देगा, चेंज दिखाई देगा। क्यों चेंज दिखाई देगा? क्योंकि हम इसका निकाल रहे हैं क्या, मिरर इमेज। चलिए, हम इसका निकाल रहे हैं क्या, मिरर इमेज। तो मिरर इमेज में क्या होता है, जो मिरर के पास वाला हिस्सा है वो मिरर के पास नजर आता है, जो मिरर से दूर वाला हिस्सा है वो मिरर के दूर में नजर आता है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें, ये वाली जो लाइन यहाँ मिरर के पास से शुरू हुई है, ये यहाँ पे भी मिरर के पास से ही क्या होगी, शुरू होगी, और मिरर के पास से शुरू होकर के मिरर के दूर पे खत्म हुई है तो मिरर के दूर पे क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। यानी कि इस प्रकार से आपको आकृति बनती हुई दिखाई देगी, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो ध्यान दीजिए, जब हमने कहा एक पूरी की पूरी आकृति का फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ आपको एक जैसा दिखाई दे तो तो कंफ्यूज नहीं होना। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे तो जो मिरर के पास वाला हिस्सा है, यानी कि अगर हम बात करें मिरर के पास में जो आपको ये एरो का पॉइंट दिखाई दे रहा है, वही यहाँ पे एरो का पॉइंट मिरर के दूर में दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो ऐसा बिल्कुल भी मत समझना, यहाँ पे ऊपर वाला मिरर से दूर है तो यहाँ पे नीचे वाला हिस्सा क्या है, मिरर से दूर है, इसलिए यहाँ पे आपको आकृति में परिवर्तन देखने को मिल रहा है। इसको लेके बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग अगले पूछे गए प्रश्न की, क्योंकि मिरर हम कहाँ रख रहे हैं, मिरर हम प्लेस कर रहे हैं मिड पे, तो मिड पे जब हम मिरर प्लेस कर रहे हैं तो मिरर के लेफ्ट वाला हिस्सा और मिरर के राइट वाला हिस्सा क्या होना चाहिए, बिल्कुल सेम होना चाहिए। बात करें अगर हम अगले क्वेश्चन की, तो अगले क्वेश्चन में फिर से हमने ये करके एक मिरर यहाँ पे पुट किया। अगर मिरर से हम इस वाली लाइन की बात करें तो मिरर के पास से स्टार्ट होकर मिरर के दूर ऊपर होती हुई आपको ये लाइन दिखाई देगी। तो यह आकृति आपको इस प्रकार से बनती हुई दिखाई देगी, जो कि आपको यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी में दिखाई दे रहा है, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, पूछे गए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आप अब तक इतना सीख चुके होंगे कि अब देख करके यहाँ पे आप आंसर बता सकते हैं कि कौन सा वाला उत्तर होगा और कौन से ऑप्शन क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे। ये ऑप्शन आपको क्लियरली एलिमिनेट होता हुआ दिखाई देगा, यानी कि एटलीस्ट इसका जो फर्स्ट पार्ट है, हाफ पोर्शन है, वो तो आपको यहाँ पे दिखना चाहिए। तो ये ऑप्शन हो जाएगा एलिमिनेट। अगर हम बात करें यहाँ पे इस ऑप्शन की तो ये ऑप्शन भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट, और यानी कि जो सर्कल यहाँ पे था वो सर्कल यहाँ से यहाँ थोड़े ना खिसक जाएगा। और अगर हम बात करें यहाँ पे दो बचे हुए विकल्पों की तो ये विकल्प भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट। क्यों हो जाएगा? क्योंकि जो आपका ये लाइन है ये यहाँ से शुरू होकर के इस प्रकार से गई है, ना कि इस प्रकार से आई है, ठीक है। यानी कि ये आपका ऊपर की ओर लाइन गई हुई है, जबकि आप उस वाले ऑप्शन में देखेंगे कि इस प्रकार से आपको लाइन दिखाई दे रही है, ठीक है। तो बचा एक ही विकल्प अपने पास, ऑप्शन नंबर बी, जो कि क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। ये थोड़ा सा आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन हो सकता है, लेकिन मैंने कहा अगर आप मिरर प्लेस करते हैं और मिरर का अगर आपको फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ सिमिलर दिखाई देता है, यानी कि मिरर के पास वाली आकृति मिरर के पास में, मिरर से दूर वाली आकृति मिरर से दूर में दिखाई देती है, तो आप आसानी से क्वेश्चन का आंसर मार्क कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई भी परिवर्तन होने वाला नहीं है। तो यहाँ पे आपको जो कंफ्यूजन होती है वो ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी को लेकर के होती है। ये ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट, ये ऑप्शन हो जाएगा एलिमिनेट। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपके जो स्क्वायर है वो एक ही है, यहाँ पे दो स्क्वायर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अब कंफ्यूजन होता है इस वाले में, तो ध्यान दीजिए अगर हम बात करें इस वाली लाइन की तो मिरर इमेज में, यानी कि अगर हम डायरेक्शन के टर्म में बात करें तो ये आपका नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन को कहीं ना कहीं क्या कर रहा है, इंडिकेट कर रहा है। तो यहाँ पे ईस्ट का क्या हो जाता है, वेस्ट हो जाता है, यानी कि आपका ये क्या हो जाएगा, नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन को इंडिकेट करेगा। अब दिक्कत ये है कि नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन यहाँ पे बनाएगा कि यहाँ पे बनाएगा। अगर यहाँ पे बनाएगा तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, और यहाँ पे बनाएगा तो हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर ए। तो मैंने कहा जो मिरर के पास है, जो मिरर के पास है, यानी कि ये हिस्सा अगर यहाँ पे मिरर है तो यह हिस्सा मिरर के पास है तो मिरर के पास वाले को कवर करेगा, और ये हिस्सा मिरर से दूर है तो मिरर से दूर वाले को कवर करेगा। यानी कि यहाँ पे जो करेक्ट आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे हम लोग अगले पूछे गए प्रश्न की। चलिए ये भी अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो इस बार मिरर कहां लगाओगे आप, ऊपर की ओर। मिरर जब आप ऊपर की ओर लगाओगे तो आपको ये देखना है कि फर्स्ट हाफ यानी कि ऊपर का जो हाफ पोर्शन और नीचे का जो हाफ पोर्शन है वो क्या सिमिलर है। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है, सिमिलर पोर्शन नहीं है। हमें पता है कि जब हम इस वाले हिस्से को ले जाएंगे, यानी कि ये जो आपका अगर हम डायरेक्शन की बात करें, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन को जो आपका इंडिकेट कर रहा है, यहाँ पे ईस्ट का ईस्ट ही रहेगा वाटर इमेज में, लेकिन नॉर्थ का क्या हो जाएगा, साउथ हो जाएगा, यानी कि एरो आपका यहाँ से स्टार्ट होगा।
ईस्ट का ईस्ट ही रहेगा। जो जबकि हम बात करें जो आपका साउथ वेस्ट को यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है, ये किसको इंडिकेट करेगा, ये नॉर्थ वेस्ट को इंडिकेट करेगा, यानी कि इस प्रकार से यहाँ पे आकृति आपको बनती हुई दिखाई देगी। जबकि हम बात करें इस वाले हिस्से की, तो ये वाली जो लाइन है ना, इस वाली लाइन को क्या करेगी, यहाँ पे कवर करेगी। तो जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो कि आप देख करके आसानी से बना सकते हैं। ठीक है, वाटर इमेज मिरर इमेज का सेशन अगर नहीं देखे हैं तो शायद आपको यहाँ पे कठिनाई देखने को मिल सकती है, इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि अगर आपने वाटर इमेज और मिरर इमेज का सेशन नहीं देखा है तो पहले आप वाटर इमेज और मिरर इमेज का सेशन देखेंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको आसानी होगी क्वेश्चन को समझने में और बनाने में। चलिए अगर हम बात करें अगले क्वेश्चन की, तो यहाँ पे आप देख करके ही आंसर मार्क कर सकते थे, यानी कि इसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो एटलीस्ट ये तो हमें यहाँ पे इस प्रकार से दिखाई देगा, यानी कि ये हमें इस प्रकार से दिखाई देगा, जिसके बेसिस पे यहाँ पे आप ऑप्शंस को क्या कर सकते हैं, एलिमिनेट कर सकते हैं। आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर बनेगा यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे आपका सर्कल मिसिंग है, यहाँ पे आपका ये लाइन मिसिंग है, और यहाँ पे आपका कंप्लीटली लाइन ही क्या है, मिसिंग है। ठीक है, तो आंसर क्या बनेगा आपका ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं एम्बेडेड फिगर, यानी कि सन्निहित आकृति। यहाँ पर आपसे बेसिकली दो प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उन दोनों ही प्रकार के क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पहले प्रकार के प्रश्न की बात कर लेते हैं। तो पहले प्रकार का प्रश्न इस प्रकार से आपसे पूछा जाता है कि कोई एक आकृति आपको दे दी जाएगी और यहाँ पे चार अलग अलग आकृतियां दिखाई दे रही हैं, तो आपसे पूछा जाएगा कि दी गई आकृतियों में से किन में यहाँ पे आकृति एक्स क्या है, सन्निहित है, यानी कि एम्बेडेड है। ठीक है, तो इसको भी करने के आसान यहाँ पे तरीके हैं अपने पास, जैसे कि हम लोग क्या करेंगे, एलिमिनेशन मेथड का यूज करेंगे। तो अगर हम बात करें सबसे पहले एफ और जी के बेसिस पे एलिमिनेट अगर हम करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका एलिमिनेट होता हुआ दिखाई देगा। चलिए, तो ऑप्शन नंबर ए को हमने कर दिया एलिमिनेट। बचे अपने पास यहाँ पे तीन विकल्प और तीनों ही विकल्पों में अगर हम जी की बात करें तो ये आपका उल्टा जी यहाँ पे, यानी कि अगर हम बात करें तो जी का वाटर इमेज बनता हुआ आपको दिखाई दे रहा है और सभी में आपको लगभग लगभग जी का वाटर इमेज, और अगर हम बात करें एफ का तो एफ का आपको मिरर इमेज बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके बेसिस पे तो ऑप्शन आपका एलिमिनेट नहीं हो रहा है। अन्य अगर हम विकल्पों की बात करें तो यहाँ पे ये इस प्रकार से कंप्लीट आपका क्या होना चाहिए, ट्रायंगल बनना चाहिए, और यहाँ पे भी ट्रायंगल बनना चाहिए। जबकि इस हिस्से में देखेंगे तो यहाँ पे आपको ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि इसके बेसिस पे ये ऑप्शन भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट। फिर अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर सी की, तो ऑप्शन नंबर सी में एफ वाले हिस्से में तो आपका ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है इस प्रकार से, लेकिन अगर हम बात करें जी के लिए आपको इस प्रकार से ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। जी के लिए आपको ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, जी आपका ट्रायंगल से बाहर जाता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आंसर आपका हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे अगर आप इसको ड्रॉ करके भी देखेंगे तो आपको इस प्रकार की आकृति दिखाई देगी। तो छोटे छोटे आपको यहाँ पे क्लूज को पिक करना है और उसके बेसिस पे ऑप्शंस को क्या करना है, एलिमिनेट करना है। पूरा का पूरा आपको ड्रॉ करने की आवश्यकता नहीं है। बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग कुछ क्वेश्चंस की, जिसकी प्रैक्टिस की हेल्प से आप क्वेश्चंस को आसानी से बना पाएंगे। अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की तो देखिए सिंपली एक आपको ट्रायंगल पिक करना है और ट्रायंगल में यहाँ पे आप देख रहे हैं कि टॉप वाले से एक सीधी रेखा आई है और लेफ्ट वाले यहाँ पे कॉर्नर से एक सीधी क्या आई है, रेखा आई है। तो अगर हम बात करें ट्रायंगल की तो ये वाला ऑप्शन आसानी से क्या कर सकते थे, एलिमिनेट कर सकते थे। यहाँ पे सीधी रेखा आपको कंप्लीट होती हुई दिखाई नहीं दे रही है, ये ऑप्शन भी हो जाएगा एलिमिनेट और ये ऑप्शन भी हो जाएगा एलिमिनेट, क्योंकि ये रेखा आपको कंप्लीट होती हुई दिखाई नहीं दे रही है। बच गया अपने पास एक ही विकल्प जो कि क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे अगर आप ड्रॉ करके देखें तो यहाँ पे आपको कंप्लीट ये स्ट्रक्चर बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि आपको आकृति एक्स में दिया गया है। ठीक है, बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले दिन मैं क्वेश्चन की बात करूं तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एलिमिनेट करते हैं। देखते हैं यहाँ पे कौन कौन से ऑप्शन आपके क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे। तो अगर हम एक सीधी रेखा जाने के बाद, यानी कि अगर हम केवल और केवल सबसे पहले इतने पोर्शन की बात करेंगे कि यह आकृति हमें कहाँ कहाँ दिखाई दे रही है। ऑप्शन नंबर ए में यह आकृति हमें दिखाई दे रही है, ऑप्शन नंबर बी में हमें यह आकृति नहीं दिखाई दे रही है। जबकि हम बात करें ऑप्शन नंबर सी की तो ऑप्शन नंबर सी में भी हमें यह आकृति बनती हुई दिखाई नहीं दे रही। जबकि हम बात करें ऑप्शन डी में तो ऑप्शन डी में भी यह आकृति हमें दिखाई नहीं दे रही है। यानी कि एक सिंपल सा आप इतने पोर्शन से यहाँ पे आप यहाँ पे आंसर निकाल सकते थे बिना किसी कठिनाई के। यानी कि यह आकृति यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको इस प्रकार से बनती हुई दिखाई देगी, जो कि यहाँ पे आपको आकृति एक्स में दिख रही है। ठीक है, अगर हम बाकी के विकल्पों की बात करें तो आपको इतना ही पोर्शन नहीं दिख रहा है, तो बाकी के लिए हम यहाँ पे एफर्ट करेंगे ही नहीं। ठीक है ना, चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगर हम किसी छोटे से पार्ट को पिक करें, यानी कि इस हिस्से को पिक करते हैं और इन दोनों हिस्सों के बीच से ये आपको लाइनें दिखाई देनी चाहिए, तो ऐसा हिस्सा यहाँ पे भी हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ तो आपको बीच से लाइन दिखाई दे रही है, लेकिन यहाँ पे बीच से कोई भी लाइन बनती हुई दिखाई नहीं दे रही। अगर आप इस हिस्से को यहाँ ऊपर से पिक करते हैं तो ये वाली जो लाइन है इसके बीच से जाती हुई आपको दिखाई नहीं देगी, इसलिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका एलिमिनेट। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इस प्रकार का आकृति यहाँ पे हमें बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, तो ऑप्शन नंबर बी भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट। यहाँ पे हमें दो जगह पे इस प्रकार की आकृति बनती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि एक आकृति यहाँ पे बनती हुई दिखाई दे रही है और एक आकृति हमें यहाँ पे बनती हुई दिखाई दे रही है। जब यहाँ पे हम आकृति को मानेंगे तो यहाँ पे नीचे हमें इस प्रकार से कोई भी लाइनें दिखाई नहीं दे रही, यानी कि इस हिस्से को हमें पिक नहीं करना है। जबकि अगर हम बात करें इस हिस्से की तो यहाँ पे बीच से आपको एक लाइन दिखाई दे रही है, यहाँ पे भी बीच, बीच से आपको एक लाइन दिखाई दे रही है, यानी कि आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पूछे गए प्रश्न के लिए। ठीक है, बाकी के हिस्से की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आकृति तो बन रही है, लेकिन ये नीचे वाली लाइनें आपको दिखाई नहीं दे रही है, ठीक है। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। हम्म, चलिए अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो इसको भी आप आसानी से देख के एलिमिनेट कर सकते थे। कैसे एलिमिनेट कर सकते थे? यहाँ पे अगर हम बात करें, केवल आप इतना हिस्सा पहले पिक करिए, केवल इतना हिस्सा पिक करेंगे तो ये हिस्सा आपको यहाँ पे बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, एलिमिनेट। ऑप्शन नंबर अगर हम बात करें बी की, बन तो रहा है ये हिस्सा, ये हिस्सा आपको बिल्कुल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि इसको अभी हम होल्ड पे रखेंगे। और अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर सी की, तो ऑप्शन नंबर सी भी आपको यहाँ पे एलिमिनेट होता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि ऐसी कोई भी आकृति आपको बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है। ऑप्शन नंबर डी की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी में भी आपको ऐसी आकृति बनती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि दो ऑप्शन हम क्या रखेंगे, होल्ड पे रखेंगे। अब अगर हम बात करें बाकी के यहाँ पे हिस्से की, तो इस प्रकार की लाइन आपको ऑप्शन नंबर बी में दिखाई नहीं दे रही, जबकि यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर डी में इस प्रकार की लाइन दिखाई दे रही है, यानी कि डी क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो कोई भी एक छोटे से भाग को आपको क्या करना है, आकृति में जो भी आपका यहाँ पे अलग-अलग भाग दिए गए हैं उसमें से किसी एक छोटे भाग को पिक करना है और उसके बेसिस पे आपको ऑप्शंस को क्या करते चलना है, एलिमिनेट करते चलना है, ठीक है। बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ अन्य पूछे गए प्रश्नों की जो कि आपके एग्जाम SSC सीजीएल में पूछे गए हैं, ठीक है। चलिए ये थोड़ा सा आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। यहाँ पे अगर हम बात करें सबसे पहले एलिमिनेशन की, तो अगर मान लेते हैं हम इस वाले ऑप्शन की बात करें, देखो मैंने कहा दो प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो यहाँ पे आपको क्या दिया गया, पूरी की पूरी एक आकृति दे दी गई है और आपको बताना है कि इन दिए गए इसके, यानी कि हम बात करें पार्ट्स में से कि कौन सा वाला पार्ट इस आकृति में आपका क्या है, सन्निहित। अभी तक क्या हो रहा था, हमें एक पर्टिकुलर पार्ट को आकृतियों में ढूंढना होता था और यहाँ पे क्या है, आकृति में आपको अलग अलग पार्ट्स को ढूंढना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एलिमिनेट करेंगे। अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करें तो ऑप्शन नंबर आपका एलिमिनेट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सर्कल के अंदर ये वाली लाइन आपको कंप्लीट जाती हुई दिखाई नहीं दे रही, जिसके बेसिस पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका एलिमिनेट हो जाएगा। फिर हम बात करेंगे ऑप्शन नंबर बी की। ऑप्शन नंबर अगर हम बी की बात करें तो ऐसी आकृति हमें यहाँ पे बनती हुई कहीं पे भी दिखाई नहीं दे रही, यानी कि इन चार हिस्सों की अगर हम बात करें तो ऐसी आकृति यहाँ पे हमें कहीं पे भी बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, जहाँ पे इस प्रकार से आपके चार हिस्से बनते हुए नजर आए। तो इसके बेसिस पे ऑप्शन नंबर बी भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर अगर हम सी की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी में अगर हम इस सर्कल को यहाँ से मान भी लेते हैं कि ये सर्कल का इतना हिस्सा यहाँ पे आपको नजर आ रहा है, लेकिन आप देखेंगे कि सर्कल से टच होकर के एक लाइन जाती हुई दिखाई दे रही, जो कि यहाँ पे आपको जाती हुई दिखाई नहीं दे रही। इसके बेसिस पे आपका ऑप्शन नंबर सी भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। अब अगर हम बात करें बाकी के विकल्प की, तो एक ही विकल्प आपके पास बचता है, कौन सा, ऑप्शन नंबर डी, जो कि क्या हो जाएगा, पूछे गए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप ऑप्शंस को एलिमिनेट करके आसानी से बना सकते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे किस प्रकार से आपके पूछे गए प्रश्न का उत्तर है, तो आप इसको देख भी सकते हैं।
यानी कि इतने भाग को आपका ऑप्शन नंबर डी क्या कर रहा है, दर्शा रहा है आकृति एक्स के। अब हम लोग यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं फिगर कंप्लीशन की, ठीक है। फिगर कंप्लीशन में आपको किस प्रकार से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो एम्बेडेड फिगर अगर आपको समझ में आ गया तो फिगर कंप्लीशन भी आप आसानी से बना लेंगे और फिगर कंप्लीशन के ही बेसिस पे हम लोग यहाँ पे फिगर सीरीज की भी चर्चा करेंगे, ठीक है। तो फिगर कंप्लीशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपकी एक कंप्लीट आकृति के किसी एक पार्ट को क्या किया जाता है, रिक्त छोड़ दिया जाता है। तो आपको बताना होता है कि दिए गए विकल्पों में से कौन से वाले पार्ट को हम उस रिक्त पार्ट में फिल करें जिससे कि आकृति आपकी क्या हो जाए, पूर्ण हो जाए। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये भी थोड़ा सा आपका एरर है, यहाँ पे ये कंप्लीट था। चलिए, तो ऐसे प्रश्नों को कैसे हम आसानी से हल कर सकते हैं, इन क्वेश्चंस के लिए हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, इसकी भी हम चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे बेसिकली अगर हम बात करें जिस भी पार्ट को यहाँ पे लेफ्ट आपको छोड़ा गया, यानी कि रिक्त छोड़ा गया है, ब्लैंक, ठीक है। तो होता क्या है, या तो अगर हम बात करें, मान लीजिए ये पोर्शन आपका क्या है, यहाँ पे ब्लैंक है, तो या तो ये किसके जैसा होगा, राइट वाले पार्ट के जैसा होगा, या तो ये किसके जैसा होगा, जो टॉप में आपका राइट वाला पोर्शन है इसके जैसा होगा, या तो जो आपका लेफ्ट वाला पोर्शन है, यानी कि इन तीनों में से किसी ना किसी एक पोर्शन के जैसा आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो कैसे हम पिक करेंगे कि ये किस वाले पोर्शन के जैसा दिखाई देगा, तो सबसे पहले जो हमारे पास अवेलेबल आकृति है, तो यहाँ पे देखेंगे कि ये दोनों, यानी कि ये वाला जो भाग है कैसा है, बिल्कुल एक समान आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि इन दोनों में आपको कोई भी अंतर दिखाई नहीं दे रहा। इट मीन्स हम कह सकते हैं कि जो नीचे वाले भाग हैं ये भी हमें एक समान दिखाई देंगे, इनमें भी कोई अंतर हमें देखने को नहीं मिलेगा। या फिर अगर हम यहाँ से पिक करते हैं तो यहाँ से अगर ये भाग हमें एक समान दिखाई दे रहे हैं तो जब हम मिरर इधर लगाएंगे तो इनका हमें क्या दिखाई देगा, इधर मिरर इमेज दिखाई देगा, यानी कि एक समान आकृति हमें बनती हुई दिखाई देगी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें किस वाले ऑप्शन को हम फिल करें, तो सबसे पहले देखिए अगर हम बात करें लाइन की, तो ये वाली लाइन यहाँ से कंप्लीट है, ये वाली लाइन यहाँ से ये कंप्लीट थी, ठीक है, ये वाली लाइन यहाँ से कंप्लीट। अगर इस वाली लाइन की बात करें तो ये वाली लाइन भी यहाँ से क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। और जिस प्रकार ये वाली लाइन यहाँ से कंप्लीट है उसी प्रकार ये वाली लाइन भी यहाँ से कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ से ये सर्कल आने के बाद ये सर्कल इस प्रकार से बना है, तो ये सर्कल आने के बाद ये सर्कल भी आपका इस प्रकार से बनता हुआ दिखाई देगा और ऐसी आकृति आपको ऑप्शन नंबर बी में क्लियरली दिखाई दे रही है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए।
नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पे क्वेश्चन की बात करूं तो देखिए मैंने कहा कि आपका जो रिमेनिंग पार्ट है, यानी कि ये वाला रिमेनिंग पार्ट या तो लेफ्ट वाले के जैसा होगा या तो राइट वाले के जैसा होगा या तो आपका नीचे वाले भाग में दिए गए, अगर हम बात करें ये आपका लेफ्ट पोर्शन है ऊपर वाले भाग का, तो या तो राइट वाले के जैसा होगा या तो नीचे वाले के जैसा होगा या फिर नीचे दिए गए राइट वाले पोर्शन के जैसा होगा, जो कि यहाँ पे आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इसको हमने कैसे पिक किया, क्योंकि यहाँ पे अगर हम बात करें ऊपर का जो राइट पोर्शन है वो नीचे के लेफ्ट पोर्शन के सिमिलर है। इन द सेम वे ऊपर का जो लेफ्ट पोर्शन होगा वो नीचे के राइट पोर्शन के सिमिलर होगा, यानी कि जो आपको आकृति बनती हुई दिखाई देगी वो इस प्रकार से बनती हुई दिखाई देगी, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में क्लियरली दिया गया है। यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं तो सबसे पहले तो एक चीज आप ये समझिए कि यहाँ पे रोटेशन नॉट अलाउड पर बेस्ड आपको बेसिकली क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। और अगर हम बात करें यहाँ पे किसी भी विकल्प की, अगर आप यहाँ पे बात करेंगे तो इसको जब हम रोटेट करेंगे तो कहीं ना कहीं इस आकृति को ये फिल करता हुआ नजर आएगा। लेकिन जैसा कि रोटेशन नॉट अलाउड की मैं बात कर रहा हूँ, हमें रोटेट नहीं करना है, बिना रोटेट किए जो इमेज को क्या करेगा, पूरा करेगा, पहले हम उसकी चर्चा करेंगे। तो इसके बेसिस पे यहाँ पे आपके पास एक ही ऑप्शन था जिसको आप आसानी से देख के आंसर मार्क कर सकते थे, क्योंकि इसको क्या करना था, इस वाले हिस्से को यहाँ पे फिल करना था। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो सबसे पहले तो ये वाली लाइन आपकी यहां से क्या हो जाएगी, नीचे आएगी। इस प्रकार से आपको आकृति बनती हुई दिखाई देगी। ये वाला हिस्सा आपको यहाँ पे इस प्रकार से दिखाई देगा और फिर ये यहाँ तक आएगा। तो इसके बेसिस पे आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हैं। ए एलिमिनेट हो जाएगा, बी एलिमिनेट हो जाएगा और डी आपका एलिमिनेट हो जाएगा, यानी कि आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी। बनाने की आपको अतिरिक्त बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं थी। देख के ही यहाँ पे आपको ऑप्शन समझ में आ जाएगा कि कौन से ऑप्शन क्यों और कैसे क्या हो रहे हैं, एलिमिनेट हो रहे हैं। बहुत कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन दे दिया, बहुत आपको क्लोज पैटर्न दे दिया तो बात अलग है, लेकिन मोस्टली अगर हम बात करें, आप देख रहे हैं कि एग्जाम में पूछे गए ही प्रश्नों पे हम लोग यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं और आसानी से आप यहाँ पे एलिमिनेशन मेथड का यूज करके क्वेश्चंस को बना पाएंगे। ठीक है, चलिए अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो सबसे पहले तो देखो यहाँ पे अगर हम बात करें लेफ्ट राइट सिमिलर है, लेफ्ट राइट सिमिलर है तो यहाँ पे भी लेफ्ट और राइट क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे। जबकि अगर हम बात करें यहाँ पे हाफ़ पोर्शन की, तो यहाँ पे ये वाली लाइन जो है ना ये टॉप पोर्शन को टच नहीं कर रही है, यानी कि टॉप पोर्शन को टच नहीं कर रही, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। लाइन इस प्रकार से गई है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे भी लाइन इस प्रकार से ही जाएगी, तो ये वाला ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, यानी कि ये ऊपर के कॉर्नर को टच कर रही है। और अगर हम बात करें इस वाले विकल्प की, तो यहाँ पे भी इस प्रकार से लाइन जाएगी, और इस वाले विकल्प की बात करें तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा, यानी कि लाइन आपको इस प्रकार से दिखाई दे रही है और टॉप पोर्शन को टच भी नहीं करे, तो यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, जबकि ये ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि लाइन जाएगी बॉटम टू टॉप, ना कि टॉप टू बॉटम। ठीक है, अगला हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे फिगर सीरीज, यानी कि अगर हम लोग बात करें तो आकृति श्रृंखला की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम लोग वेरियस पैटर्न्स का यूज करेंगे। कई बार आपको आकृतियों में भी चेंज होता हुआ नजर आएगा, और बेसिकली यहाँ पे हम लोग रोटेशन पे भी बात करेंगे, यानी कि हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, एक तो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे किसकी, एंगल्स की, यानी कि 45 डिग्री या फिर 90 डिग्री या फिर 135 डिग्री, या फिर अगर हम बात करें 180 डिग्री, यहाँ पे आपका 235 डिग्री, 225 डिग्री, या फिर अगर हम बात करें 270 डिग्री, इस प्रकार से यहाँ पे हम एंगल की बात करेंगे। ठीक है, एंगल पर बेस्ड हम रोटेशन की बात करेंगे। या फिर अगर हम बात करें तो किसी एक पर्टिकुलर पोर्शन की, मान लेते हैं ये एक आपका क्या कंप्लीट आकृति है, अब इसमें एक सर्कल है, तो सर्कल अगर आपका ये टॉप पे लेफ्ट कॉर्नर पे है तो ये आपका नेक्स्ट, अगर हम बात करें स्टेप की तो नेक्स्ट स्टेप में ये आपको राइट कॉर्नर पे नजर आ सकता है। तो इस प्रकार से हमने क्या किया, इसको चार भागों में बांट करके रोटेशन कराया। या हो सकता था कि ये आपको मिड में नजर आता, फिर यहाँ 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 पे और फिर यहाँ पे, इस प्रकार से हम इसको रोटेट करा सकते थे। या हो सकता था कि ये यहाँ से यहाँ आता, फिर यहाँ जाता, फिर उसके बाद यहाँ आता, यहाँ आता, तो इस प्रकार से यानी कि अलग अलग अगर हम बात करें जिग जैग पैटर्न की तो इस पर भी बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो ये तो हो गई बात मूवमेंट की, शिफ्टिंग की, या फिर अगर हम बात करें एंगल वाइज या क्लॉक वाइज या एंटी क्लॉक वाइज, अगर हम एंगल के टर्म में बात करें तो रोटेशन की। इसके अलावा कई बार अगर हम बात करें तो आपको ऐसे भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मान लेते हैं यहाँ पे पहले था आपका ट्रायंगल, तो जब आप नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे तो रहेगा तो यही, लेकिन ट्रायंगल की जगह ये हो जाएगा स्क्वायर। फिर अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको पांच भुजा यानी कि पेंटागन देखने को मिलेगा इस प्रकार से। ठीक है, तो इनमें चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, तो इस पर बेस्ड भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है एग्जाम में। तो हम लोग यहाँ पे प्रत्येक प्रकार के प्रश्नों की चर्चा करेंगे जो कि बेसिकली आपके एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। ठीक है, तो पहला ही प्रश्न आप देख पा रहे हैं SSC CGL 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम समझने का प्रयास करेंगे कि किन पैटर्न और किन कॉन्सेप्ट्स के तहत यहाँ पे आपको आकृतियों में चेंज देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इस वाले हिस्से की, तो यहाँ पे देखिए एलिमिनेशन अलग अलग तरीके से हम कर सकते हैं। अगर यहाँ पे हम बात करें इस वाले पार्ट की, तो ये पार्ट पहले कहाँ नजर आ रहा था, हमें राइट कॉर्नर पे नजर आ रहा था, फिर हमें ये लेफ्ट कॉर्नर पे नजर आया, फिर ये हमें बॉटम में लेफ्ट में नजर आया, यानी कि अब कहाँ आएगा, ये बॉटम में राइट पे नजर आएगा। तो बॉटम में राइट पे अगर आप देखें तो बॉटम में राइट पे आपके पास तीन ऑप्शंस अवेलेबल हैं, यानी कि तीनों में से आपका कोई भी एक ऑप्शन हो सकता है। पहले ये हमें लगभग आधा खाली दिखाई दे रहा था, फिर ये हमें वन फोर्थ खाली दिखाई दिया, फिर हमें आधा खाली दिखाई दिया, यानी कि आपकी क्या दिखाई देगा, हमें वन फोर्थ खाली दिखाई देगा, यानी कि ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा आपका एलिमिनेट, और ये ऑप्शन हो गया आपका एलिमिनेट। लेकिन अभी भी हम दो विकल्पों में से यहाँ पे नहीं चुन पा रहे हैं कि कौन सा वाला विकल्प क्या होगा, उत्तर होगा। तो उसको जानने के लिए यहाँ पे समझना पड़ेगा कि इसको हमने क्या किया है, रोटेट किया है, यानी कि ये जो रेक्टेंगल का ये वाला हिस्सा है, केवल ये वाला हिस्सा, देखिए रेक्टेंगल के अगर हम केवल इस वाले हिस्से की बात करें तो ये हिस्सा अभी हमें कैसा नजर आ रहा है, ये हिस्सा हमें इस प्रकार से नजर आ रहा है। ये कब पॉसिबल हुआ, जब हमने आकृति को क्या किया, रोटेट किया। कितना रोटेट किया, तो हमने इसको 90 डिग्री रोटेट किया। इसको हमने क्या, कोई एक लाइन ऐसी थी इसको हमने यूं कर दिया, यानी कि हमने क्या किया, इसको 90 डिग्री रोटेट किया। अगेन यहाँ पे आप देखेंगे तो ये वाला स्क्वायर फिर से आपको रेक्टेंगल आपको ऐसा नजर आ रहा है, यानी कि फिर से हमने इसको क्या किया, 90 डिग्री रोटेट किया। एंड अगेन हम क्या करेंगे, इसको 90 डिग्री क्या करेंगे, रोटेट करेंगे, तो ये हमें इस प्रकार से नजर आने लगेगा। तो ऐसा होता हुआ हमें यहाँ पे दोनों में से किन बचे हुए विकल्पों की अगर हम बात करें तो दोनों में से हमें किन विकल्पों में दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे हमें विकल्प बी में भी दिखाई दे रहा है और विकल्प डी में भी दिखाई दे रहा है। लेकिन ध्यान दीजिए जब इसको हम क्या कराएंगे, रोटेट कराएंगे, तो ये वाला जो हिस्सा है ये कहाँ नजर आएगा, ये हमें नीचे की ओर नजर आएगा, ना कि ऊपर की ओर नजर आएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, जबकि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे इसी प्रकार से रोटेशन की, या आकृतियों में किस प्रकार से आपका परिवर्तन देखने को मिलता है, या फिर आकृतियां आपके दी गई जो यहाँ पे आकृति में जो एरिया है वो वहां पे कितने पोर्शन को वो कवर कर रहा है शिफ्ट करते हुए। ठीक है, इन्हीं कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स के ऊपर हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे, और जो आपका फिगर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन होगा ऐसे ही कुछ पैटर्न्स को फॉलो करता है और आसानी से आप इसको बना पाएंगे अगर आपने ठीक ठाक नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर ली है तो। तो चलिए कुछ अन्य प्रश्नों की भी हम लोग यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका SSC सीजीएल 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो यहाँ पे भी हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले लॉजिक की। लॉजिक की अगर हम बात करें तो पहले स्टेप से दूसरे स्टेप में आपको क्या चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, तो आप ध्यान दीजिए कि जो आपका राइट मोस्ट एलिमेंट था वो अभी लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट हो गया, जबकि बाकी के बचे चार एलिमेंट आपके एज इट इज हैं, केवल और केवल उनका क्या आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे वाटर इमेज दिखाई दे रहा है। यानी कि जो बॉटम था वो टॉप हो गया, जो टॉप था वो बॉटम हो गया। नेक्स्ट स्टेप की बात करें तो अगेन आप देखेंगे जो आपका राइट मोस्ट एलिमेंट था वो लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट हो गया, जबकि जो बचे हुए चार आपके एलिमेंट हैं उनका आपको वाटर इमेज बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इन द सेम वे यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो आपका राइट मोस्ट एलिमेंट है वो क्या हो जाएगा, लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट हो जाएगा, जबकि बचे हुए आपके एलिमेंट्स का क्या दिखाई देगा आपको, वाटर इमेज, यानी कि इस प्रकार से हो जाएगा। ओके, एक रह गया आपका एलिमेंट। सबसे पहले आपको ये क्रॉस नजर आएगा, फिर आपको नजर आएगा यहाँ पे स्टार, फिर आपको नजर आएगा क्रॉस आपका जाएगा ऊपर, क्रॉस जाएगा ऊपर, स्टार ऊपर था तो स्टार आएगा नीचे, ये ऊपर था, स्टार के बाद ये नीचे था तो ये जाएगा ऊपर, और ये ऊपर था तो ये आएगा नीचे। यानी कि यहाँ पे आपको इस प्रकार से आकृति अगली मिलेगी, अगली आकृति जो देखने को मिलेगी वहाँ पे आपको ये वाली आकृति क्या कर लेना है, पिक कर लेना है एज अ आंसर। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस प्रकार की आकृति आपको ऑप्शन नंबर बी में बनती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। मैंने कहा कोई भी एक एलिमेंट पिक करिए, जरूरी नहीं कि आप पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ड्रॉ करें, कोई भी एक एलिमेंट पिक करिए। जैसे यहाँ पे अगर हम बात करें, मान लेते हैं हम एरो की अगर बात करें तो एरो सबसे पहले हमें मिड में दिखाई दिया, फिर हमें कॉर्नर पे दिखाई दिया, फिर हमें यहाँ पे आता हुआ दिखाई दिया। इस पैटर्न की भी मैंने चर्चा करी थी, अगर आप ध्यान दें तो। और इसके बाद अगर हम बात करें किसी दूसरे एलिमेंट की जो कि पहले यहाँ पे था, जो कि पहले मिड में था, मिड के बाद वो कहाँ चला गया, कॉर्नर पे चला गया, यानी कि यहाँ के बाद वो सीधे यहाँ चला गया। तो इस बार एरो भी आपको यहाँ पे नजर आएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में नहीं नजर आ रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। ठीक है, हम बाकी के ऑप्शंस को कैसे एलिमिनेट करें इसकी अगर हम चर्चा करें तो कोई भी हमें क्या करना है, एलिमेंट पिक कर लेना है। एलिमेंट की बात करें अगर हम स्क्वायर, तो स्क्वायर आ गया कॉर्नर पे, कॉर्नर से ये कहाँ जा रहा है, तो कॉर्नर से जा रहा है यहाँ पे। तो जो भी एलिमेंट आपका कॉर्नर पे था वो आपका इस कॉर्नर पे नजर आएगा, जो कि आपको तीनों ही विकल्पों में नजर आ रहा है। जो आपका यहाँ पे कॉर्नर पे था वो आपका सीधे सीधे मिड में जाता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि स्क्वायर कहाँ जाएगा, मिड पे आ जाएगा। ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा। फिर अगर हम यहाँ पे ट्रायंगल की बात करें तो ट्रायंगल आपको यहाँ से कहाँ जाता हुआ दिखाई देगा, कॉर्नर पे, कॉर्नर से कहाँ जाता हुआ दिखाई देगा, मिड पे जाता हुआ दिखाई देगा। तो ये ऑप्शन भी आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो आपको करना क्या है, एलिमेंट को पिक करना है, एलिमेंट के मूवमेंट को समझना है, एलिमेंट में अगर रोटेशन हो रहा है तो रोटेशन को समझना है, या फिर अगर आपकी आकृति में ही परिवर्तन देखने को मिल रहा है तो वह परिवर्तन किस प्रकार से हो रहा है इसको भी आपको समझना है। और अगर आपने इन बातों को समझ लिया तो आप क्वेश्चन को आसानी से बना पाएंगे, यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। और एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है तो फिर कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण हो जाता है कि आप ऐसे प्रश्नों की प्रैक्टिस करके जाएं, ऐसे क्वेश्चंस को कहीं ना कहीं आप फैमिलियर रहें ऐसे क्वेश्चन के साथ, जैसे कि एग्जाम में आप देखें तो कोई भी आपको कंफ्यूजन या शंका दुविधा किसी प्रकार की ना हो, आप आसानी से क्वेश्चन बना पाए।
अगले अगर हम यहाँ पे प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे आपको दो लाइनें दिखाई दे रही हैं, यहाँ पे आपको सर्कल दिखाई दे रहा है, फिर यहाँ पे आपको ट्रायंगल दिखाई दे रहा है, यानी कि इसमें क्या हो रहा है, मूवमेंट शिफ्टिंग भी हो रही है। देखा जाए तो कह सकते हो आप 90 डिग्री, अगर इसको हम चार भागों में ही बांट रखें तो 90 डिग्री कह सकते हो कि शिफ्टिंग हो रही है। साथ ही साथ एक लाइन बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, यहाँ पे आपकी चार लाइनें हो गई हैं, तो अगले वाले में क्या हो जाएगा, पांच लाइनें हो जाएंगी। साथ ही साथ जो चार लाइनों वाली जगह थी यहाँ पे आ जाएगा आपका सर्कल, और इससे एक आगे बढ़ करके मिल जाएगा आपको पांच लाइनों के साथ बनी हुई आकृति, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में बनती हुई दिखाई दे रही है। यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस वाली आकृति की। इस वाली आकृति की बात करें तो अगर हम डायरेक्शन के टर्म में बात करें तो यह आकृति अभी हमें यहाँ पे नजर आ रही है, और यहाँ के बाद सीधे सीधे कहाँ नजर आ रही है, नॉर्थ पे, यानी कि आप कह सकते हैं कि 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज का रोटेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है इस वाली आकृति में। यहाँ के बाद अगर आप देखेंगे तो सीधे सीधे नॉर्थ के बाद ये आपको कहाँ नजर आ रहा है, साउथ वेस्ट में नजर आ रहा है, अगेन 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। और यहाँ के बाद देखेंगे तो ईस्ट में, तो यानी कि अगेन यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूवमेंट आपको नजर आ रहा है। ठीक है, जबकि हम बात करें इस वाली आकृति की तो पहले अगर हम बात करें नॉर्थ ईस्ट में इसका डायरेक्शन था, नॉर्थ ईस्ट के बाद सीधे सीधे आगे कहाँ हम साउथ में, तो हम कह सकते हैं कि 135 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूवमेंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ के बाद अगर हम देखें तो यहाँ से आपको ये देखने को मिल रहा है कहाँ, नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, यानी कि अगेन 135 डिग्री, और नॉर्थ वेस्ट से जा रहा है ये सीधे सीधे ईस्ट, यानी कि अगेन 135 डिग्री, और अब ईस्ट से जाएगा कहाँ, 135 डिग्री क्लॉकवाइज, तो आ जाएगा कहाँ, साउथ वेस्ट पे, यानी कि जो आपका आंसर बनेगा पहले वाले के लिए तो बन गया आपका, यानी कि ये वाली आकृति तो आपको नजर आएगी कहाँ, नॉर्थ वेस्ट में, और ये नजर आएगी साउथ वेस्ट में, यानी कि आंसर बनेगा आपका ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। चलिए अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें, यू नजर आ रहा है, यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है कि पांच वॉवेल के बारे में ही यहाँ पे चर्चा की जा रही, तो यू आया, आई आया, ओ आया, ई आया, तो एक ही आपका मिसिंग था जो कि क्या है, ए है। ए के साथ आपको एक ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए।
या फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रत्येक यहाँ पे अगर हम बात करें कॉर्नर की या जो भी पाँच यहाँ पे स्थान है, हर एक स्थान पे हर एक एलिमेंट एक एक बार आपको देखने को मिल रहा है। यानी कि यहाँ पे ई देखने को मिला, ए दिखा, फिर यू दिखा, फिर आई दिखा, यानी कि बच गया आपका एक ही एलिमेंट क्या, ओ, तो यहाँ पे आपको ओ नजर आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रत्येक स्थान पे एक एक एलिमेंट एक एक बार आपको पाँच स्टेप्स में नजर आया है। तो यानी कि हमें बात करनी है किसकी, पांचवें स्टेप की। तो पांचवें स्टेप में ऑब्वियस सी बात है जिस एलिमेंट का जिस स्थान पे अभी तक यहाँ पे देखने को नहीं मिला होगा या स्थान नहीं मिला होगा, वही एलिमेंट आपको उस पर्टिकुलर स्थान पे या उस पोजीशन पे आपको देखने को मिलेगा। क्लियर? तो ये हो गई बात किसकी, ये हो गई बात फिगर सीरीज की। अब मुझे नहीं लगता कि फिगर पर बेस्ड किसी भी प्रकार के किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई कठिनाई होने वाली है। बशर्ते जरूरत है तो आपको सेशन को वॉच करके प्रॉपर जो आपका Short नोट्स आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है, Short नोट्स कहीं ना कहीं आपको डाउनलोड कर लेना है, जो कि आपको मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि टेलीग्राम के ऐप पे आपको देखने को मिलेगा। इससे रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेरीज आ रहे हैं। टेस्ट सीरीज को लेकर के भी बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स देखने को मिले, तो टेस्ट सीरीज अभी हमारी तरफ से प्रोवाइड नहीं कराई जा रही आपको एसएससी वगैरह से रिलेटेड। इन फ्यूचर आपको ऐसा भी होता हुआ देखने को मिल सकता है कि आप हमारे साथ टेस्ट सीरीज में भी जुड़ पाएँ और कहीं ना कहीं अपना जो परफॉर्मेंस है वो इंप्रूव होता हुआ आप खुद से क्या कर पाएँ, एनालिसिस कर पाएँ कि बेसिकली आपका जो इंप्रूवमेंट है वो डे बाई डे कैसे आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये हो गई बात किससे, फिगर से रिलेटेड जो भी आपके प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं। और अगर हम बात करें अगले टॉपिक की, तो अगला टॉपिक हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे लॉजिकल वेन डायग्राम, यानी कि तार्किक वेन आरेख, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर होने वाला है। तो बिल्कुल भी इसे मिस ना करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक यानी कि लॉजिकल वेन डायग्राम के साथ, ठीक है। Thank you.